हाथ बंदो एक इस्त्री और अपने पती से कहने लगी है किया जी मोई तो गर्मी बहुत लगे तुम तो मेरो ख्याल बुल कुल्लू नाय करो करें तो क्या कह रहें नगी भीया रामसरन जी जेपुर को पंखा मगवाए दे मुई गर्मी लागे भारी जेपुर को पंखा मगवाए दे मुई गर्मी लागे भारी मुई गर्मी लागे भारी मुई गर्मी लागे भारी जेपुर को पंखा मगवाए दे मुई गर्मी लागे भारी और देखिए बंदो ये करीब पचैस साल पुरानी बात है पहले इसी प्रकार से औरतें जेपुर का पंखा जो मसूर था उसे मंगवाती थी और क्या मसूर था और सुपर फेन की धोती लाए दे चमक्य दे है हाँ सुपर फेन की धोती लाए दे पसमीने की साडी और रोतार कसी की बोडी लाए दे जमक दे हने राली जेपुर को पंखा मंगवाती मुई गरमी लागे भारी मुई गरमी लागे भारी जेपुर को पंखा मंगवाती मुई गरमी लागे भारी और क्या कहने लगी हैं अरे दूद दही की खाने वाली रवडी लागे प्यावी अरे दूद दही की खाने वाली रवडी लागे प्यारी और कला केंद को करो कलेऊ जो चाहे घर वाली जेपुर को पंखा मंगवाती मुई गरमी लागे भारी जेपुर को पंखा मंगवाती मुई गरमी लागे भारी और देखे सेंगार के बारे में कहने लगी हैं और कहने लगी हैं अरे नाक वीच बुला जहमारे नत सोए गुल खारी नाक वीच बुला जहमारे नत सोए गुल खारी पुर करन पूले और कुल फगु पेमा भीरा दिपे लिलारी जह पुर को पंखा मंगवाद है मुई गरमी लागे भारी मुई गरमी लागे भारी मुई गरमी लागे भारी जह पुर को पंखा मंगवाद है मुई गरमी लागे भारी और बोलें अरे सात से दौसी रोटी करके चड़ जाओ धमकी अचारी हाँ सात से दौसी रोटी करके चड़ जाओ धमकी अचारी और पलंग पोसको तकिया लगाए के खातर करो तुम्हारी जह पुर को पंखा मंगवाद है मुई गरमी लागे भारी जह पुर को पंखा मंगवाद है मुई गरमी लागे भारी प्रोट्ट्री